हेलो भाई लोग, welcome back to our YouTube channel. In this video आपको क्रिकेट का जो मैच है MCAT20 का, अभी देखो आईपीएल के सीरीज में बहुत ज़्यादा बंदे इन्वेस्ट कर रहे हैं। डेफिनेटली भाई क्या क्या हो रहा है मेरे साथ ग्रैंड लीग में, मैं अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखो मैं 49 वाला कॉन्टेस्ट जब ज्वाइन करता हूँ ना तो मुझे प्रॉफिट भी मिल के 49 ही मिलता है वापस, कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलता भाई। मेरा रैंक अगर अच्छा भी आता है तो भी मुझे 49 ही मिलता है, अगर कुछ ज़्यादा ही अच्छा हो गया तो ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये ये हो जाता है, 49 की जगह सौ रुपये हो जाता है। लेकिन बहुत ही अच्छा रैंक आएगा तभी आपको सौ मिलेगा, डेफिनेटली उससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलने वाला है। बट मैं दो तीन दिन से एक एप्लीकेशन में खेल रहा हूँ जिसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। पहले मैं पहले आप एप्लीकेशन के बारे में जान लीजिए, क्योंकि सस्पेंस ज़्यादा क्रिएट करना अच्छी बात नहीं होती है। जिस बेसिस पे अपन आपको डायरेक्ट ही एप्लीकेशन के बारे में बता देते हैं। देखो एप्लीकेशन का नाम है FANTASY POWER11। डेफिनेटली अभी अपन उस पर गिववे भी चला रहे हैं और आपको उस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे चुके हैं। अगर आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लेते हो तो आपको लिंक मिल जाता है, क्लिक करके तुरंत से ज्वाइन कर लीजिएगा। जहां पर आपको ज्वाइन करने से फ़ायदा ये है, देखो एक तो आपको रेफर कोड हमारा डालना पड़ेगा गिववे में पार्टिसिपेट करने के लिए। पेटीएम कैश का गिववे रहेगा, रोज आपको दिया जाएगा। जिन लोग एक्टिव यूजर रहेंगे FANTASY POWER11 पर, जिन लोग रोज मैचेस खेलेंगे उन लोग को रोज गिववे मिलेगा हमारी तरफ से। तो डेफिनेटली अभी तक जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है क्लिक करके तुरंत से ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, प्लस आप क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हो। ये तो एप्लीकेशन की बात हो गई। प्रॉफिट इसमें कितना है, लेस कंपटीशन है, लेस एंट्री फीस है, प्लस हाई कंपटीशन है, मतलब हाई आपको वहाँ पर विनिंग्स देखने को मिलेगी। और अगर मैं कॉन्टेस्ट की बात करूँ तो हाई प्राइस पोल है वहाँ पर, और डेफिनेटली आपको हाई यूजर्स देखने को मिलेंगे। एक्टिव यूजर्स फिफ्टी के रहते हैं डेफिनेटली, बट कुछ मैचेस के जैसे टी टेन के मैच हो गए और फुटबॉल के मैचेस हो गए, उसमें नॉलेज बहुत कम लोगों को है, जिसका फायदा अगर आप उठाते हो तो डेफिनेटली आपकी अर्निंग डबल होने वाली है। तो बात में दम है तो वीडियो को 200 प्लस लाइक का टारगेट रखा है, इसको कंप्लीट कर दीजिएगा। और चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना देर किए हुए। टेलीग्राम में ज्वाइन करने का फ़ायदा क्या है ये तो आप देख ही चुके होंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर कुछ भी अपडेट होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पर एक पोस्ट डाला था कि हम कल के जो टी टेन के मैचेस हैं उसको कवर करेंगे, डेफिनेटली आपकी अर्निंग हाई होने वाली है, तो हमारे चैनल को लेफ्ट मत कीजिएगा, ठीक है। ये हमने लिख दिया यहाँ पर। कल आपको मैच के मतलब जो भी मैचेस होंगी उसकी आपको टीम्स मिल जाएगी, डेफिनेटली हाई इन्वेस्ट रहेगी। real11 पे भी कर सकते हो और आप चाहो तो FANTASY POWER11 पे भी कर सकते हो। मैं ज़्यादातर रिकमेंड FANTASY POWER11 को बोलूँगा, क्योंकि देखो यार लेस कॉम्पिटिशन है, real11 का प्रमोशन कर करके तो अपन थक गए, बहुत सारे बंदे ज्वाइन हो चुके हैं real11 में। अभी कंपटीशन है लेकिन उतना भी नहीं है जितना होना चाहिए, बट मेरे ख्याल से ज़्यादातर आपको FANTASY POWER11 में खेलना चाहिए, जिससे आपकी अर्निंग डबल हो जाए। अब ये तो टीम्स हो गई, अब मैं आपको विनिंग स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, बहुत ही ज़्यादा है। हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ पर आपको final team final date football और क्रिकेट की दोनों की मिल जाएगी, प्लस पेटीएम कैश का गिववे भी मिल जाएगा। क्या टर्म एंड कंडीशन है, कैसे आप पेटीएम कैश का गिववे में ज्वाइन कर सकते हो, तो यहाँ पर आप आकर खुद ही पढ़ लेना, क्योंकि सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको डिनोट कर दी है।
अब अगर मैं विनिंग स्क्रीनशॉट की बात करूँ तो यहाँ पर आप लगातार देख सकते हो हमारी कितने विनिंग्स हो रही है। सभी हमारे मेंबर्स हैं, आपसे भी रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया तो तुरंत आकर ज्वाइन कर लीजिएगा। डेफिनेटली हाई अर्निंग होने वाली है यहाँ पर, क्योंकि देखो FANTASY POWER11 पे भी बंदे खेलते हैं, dream11 पे भी बंदे खेलते हैं। मेरे ज़्यादातर बंदे dream11 पे खेलते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप FANTASY POWER11 पे खेलेगा, क्योंकि जब dream11 इतना कॉम्पिटिशन वाला ऐप है जहाँ पर आपकी अर्निंग डबल हो जा रही है, तो मेरे ख्याल से भाई FANTASY POWER11 में मेरे ख्याल से आपकी अर्निंग ट्रिपल चौबल होने वाली है, क्योंकि ज़्यादातर कंपटीशन आपको dream11 पे ही देखने को मिलेगा, बाकी अदर एप्लीकेशन पे नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो लगातार अपन अर्निंग करके आ रहे हैं, कितनी सारी अर्निंग हो चुकी है आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो, यहाँ पर देख ही सकते हो। और आपका भी स्वागत है, अगर आप ज्वाइन करते हो तो डेफिनेटली आपकी भी इतनी सारी अर्निंग हो सकती है। तो एक बार क्लिक करके डाउनलोड करके हमारी टीम के साथ FANTASY POWER11 में जरूर खेलेगा। रेफर कोड लेकिन SANDEEP11111 डाल दीजिएगा, जिससे क्या है आपकी प्रॉफिट डबल हो जाएगी, प्लस आपको जो भी पैसा आप ऐड करोगे तो डिपॉजिट में आपको एक ऑफर मिलेगा, जिस पे क्लिक करके अगर आप ज्वाइन करते हो तो डेफिनेटली आपको वो रियल कैश भी मिलेगा जिसको आप विड्रॉ कर सकते हो। प्लस पर रिफर अगर रिफर भी करते हो अपने फ्रेंड्स को उस एप्लीकेशन के जरिए हमारे रिफर कोड से ज्वाइन कर लिया आपने, रिफर कोड ज्वाइन करने के बाद आप अगर किसी को रेफर करते हो तो आपको सौ रुपीज़ का इंस्टेंट पे मिल जाएगा कैश, जिसको आप विड्रॉ में ले सकते हो या फिर मैचेस वगैरह लगाकर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो ये आपस मैं आपको दिखा दिया भाई विनिंग स्क्रीनशॉट डेफिनेटली आपके सामने है, जो कुछ है बिना एडिटेड है, सभी चीज़ें मेरे एप्लीकेशन में आपको दिख रहा है। तो ये तो विनिंग स्क्रीनशॉट की बात हो गई, और प्लस आपको टीम्स वगैरह भी दे दी जाती है हमारे चैनल पर, तो जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर आपको फाइनल टीम फाइनल अपडेट सभी चीज़ें मिल जाती है। चलिए अब बात करते हैं अब मैच की, क्योंकि इंट्रो पार्ट हो जाता है खत्म। देखो विकेट कीपर सेक्शन से ऑप्शंस आपको पांच मिलेंगे, पांचों में से खेलने वाले सिर्फ तीन ही हैं, तीनों में से कोई भी खेल सकता है बंदा। तो डेफिनेटली आपको तीनों के मैं एवरेज स्कोर और पॉइंट्स वगैरह प्लस इनका मतलब लाइनअप क्या है और कितने नंबर पे बैटिंग करने आएंगे, ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि बंदे ज़्यादातर वीडियोस में यही देखने आते हैं कि लाइनअप क्या रहता है और किस प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है, पिच का कंडीशन क्या है और मैच कैसा रहेगा, कौन से फेवर में जाएगा, ज़्यादातर किसके तरफ से प्लेयर्स को ट्राई करना है, ये सभी चीज़ें आपको इस वीडियो में कवर होने वाली है। तो वीडियो को अगर स्किप करके आए हो तो आपसे अभी रिक्वेस्ट है भाई, स्टार्टिंग का आपने स्किप किया मेरे को कोई दिक्कत नहीं है भाई, आप स्किप करो या ना करो, आपके फेवर के लिए मैंने एप्लीकेशन के बारे में बताया है। अभी जो आपके बारे में इस मैच के बारे में बता रहा हूँ इसको आप स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक देखना, क्योंकि इससे इसमें आपके आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ भाई मैं, क्योंकि देखो यार इसमें अगर आप नहीं देखते हो तो डेफिनेटली आप एक अच्छी टीम क्रिएट नहीं कर पाओगे, जिसकी वजह से आपकी अर्निंग फिक्स हो सके। तो फर्स्ट नंबर पर स्टार्ट करते हैं, आर कुमार राजेश्वर आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर रिकॉर्ड की अगर मैं बात करता हूँ तो रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। राजेंद्र यहाँ पर अगर इनके रिकॉर्ड की बात करता हूँ तो लास्ट सीजन जब मैच खेले थे तो लास्ट सीजन करीब बाईस मैचेस खेले थे। बाईस मैचेस में अगर रन्स की मैं बात करता हूँ तो तीन सौ इकतालीस के आसपास रन थी। विकेट्स की बात करता हूँ तो करीब छह विकेट थे। तो ये परफॉर्मेंस है भाई इनका, देख सकते हो आप, डेफिनेटली आपके लिए ट्रैवल रहेंगे, मेरे ख्याल से बेस्ट ऑप्शन है विकेट कीपर सेक्शन से। नेक्स्ट आपको एस हकीम दिख जाएंगे, जो कि आपको MKP की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। एम हकीम का रिकॉर्ड वाकई काबिल तारीफ है, तैंतीस मैचेस खेले हैं। तैंतीस मैचेस में अगर रन की मैं बात करता हूं तो करीब चार सौ इक्यावन रन है, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावर हिटर का काम करते हैं, डेफिनेटली आपको पॉइंट देते हुए नजर आएंगे। नेक्स्ट आपको एस साद अली मीर दिख जाते हैं, अगर इनको आप रखना चाहते हो तो रख लीजिएगा। मैं भी फिलहाल इनको ड्रॉप करते हुए चल रहा हूँ, इनका रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है। अगर मैं दोनों के मतलब प्रॉपर लाइनअप की बात करता हूँ, कितने नंबर पर बैटिंग ऑर्डर कितना है इनका, ये भी आपको बता देता हूँ। अगर मैं राजेंद्र की बात करता हूँ तो ये करीब मेरे ख्याल से आपको दूसरे नंबर पर बैटिंग कराते हुए दिख जाएंगे। अगर हकीम की मैं बात करता हूँ तो ये आपको चौथे नंबर पर बैटिंग कराते हुए दिखेंगे, क्योंकि विकेट कीपर सेक्शन से हैं तो बैटर सेक्शन से ज़्यादातर प्लेयर्स को आपको ट्राई करने हैं। अमान को यहाँ पर रख लीजिएगा, अमान का रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये जो प्लेयर है डेफिनेटली आपके लिए मिडल ऑर्डर में पावर हिटर का काम करते हुए दिख जाएगा। अमन का रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, जैसा कि मैंने बताया करीब पाँच मैचेस खेले थे लास्ट सीजन। पाँच मैचेस में अगर रन्स की मैं बात करता हूं तो करीब 105 के आसपास रन्स बनाए थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा खास है एज अ बैटर के रूप में। तो डेफिनेटली आपके लिए ट्राइबल रहेंगे, इनको जरूर ट्राई करके चलिएगा। इस प्लेयर को ड्रॉप करना मतलब थोड़ा सा रिस्क लेना हो जाता है, इसलिए इनका सिलेक्शन भी बहुत ही ज़्यादा है। रिसेंटली न्यू प्लेयर है, यंग प्लेयर है, मेरे ख्याल से डेफिनेटली आपके लिए पावर हिटर का काम करते हुए दिख जाएंगे। तो बिल्कुल इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, लेफ्ट मत कीजिएगा, क्योंकि देखो यार अगर इस प्लेयर के साथ रिस्क लेते हो तो बहुत ही ज़्यादा लॉस चले जाओगे आप, और डेफिनेटली आपके लिए लॉस वर्जन काम ठीक नहीं है मेरे ख्याल से। नेक्स्ट प्लेयर आपको की खान दिख जाएंगे। की खान का रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर इनके रिकॉर्ड की मैं बात करता हूं तो रिकॉर्ड करीब 22 मैचेस खेले थे लास्ट सीजन। 22 मैचेस में अगर रिकॉर्ड्स की मैं बात करता हूं, रन्स की अगर मैं बात करता हूं तो करीब 441 के आसपास रन्स देखने को मिला था हमें। तो डेफिनेटली इस मैच में भी आपको अच्छी खासी ही पॉइंट सिस्टम देते हुए नजर आएंगे। देखो मैं एक इकट्ठा मैच का रिकॉर्ड बता रहा हूँ आपको, पर मैच का रिकॉर्ड अगर बताने बैठूँ तो वीडियो मेरे ख्याल से करीब तीस मिनट की बनेगी, बट डेफिनेटली मेरे ख्याल से उसमें इन्फॉर्मेशन आपको सटीक मिलने वाला है। अगर आप रिक्वेस्ट करते हो तो आपके लिए ऐसा वीडियो भी क्रिएट कर लेंगे अपन, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन आप लोग देखोगे नहीं। जिस बेसिस पे अपन आपको अभी नहीं बना रहे वैसा वीडियो अपन आपको भेज भी नहीं रहे हैं। एस ओमर हाथमी की अगर मैं बात करता हूं तो ये भी प्लेयर इंपॉर्टेंट है। लास्ट सीजन करीब यार बारह मैचेस खेला था, बारह मैचेस में अगर रिकॉर्ड्स की मैं बात करूं तो करीब तीन सौ छियासठ के आसपास बैटिंग ऑर्डर से, बैटिंग सेक्शन से आपको पॉइंट्स देते हुए नजर आए थे। कैचेस की अगर मैं बात करता हूं तो दो सौ के आसपास कैचेस पकड़े थे भाई, तो मेरे ख्याल से आपको फील्डिंग से भी पॉइंट दे देगा बंदा बहुत ही ज़्यादा अच्छा। तीन प्लेयर हो गए मेरे ख्याल से, तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों को जरूर ट्राई कीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दे दी जाएगी, अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट वाली रहेगी। FANTASY POWER11 पे आप अगर एक हज़ार का भी लगाते हो तो गारंटीड है प्रॉफिट आपको सुबह के साथ ही देखने को मिल जाएगा। सात बजे ये मैच है तो मेरे ख्याल से सुबह आप अगर एक हज़ार लगाते हो तो उसका दो हज़ार होते टाइम नहीं लगेगा, डेफिनेटली आपकी अर्निंग डबल होने वाली है। ठीक है, यहाँ पर के है दुरानी दिख जाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, दोनों का ही परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है अब्बास और दुरानी का, बट ज़्यादातर प्लेयर्स जहरी के साथ जा रहे हैं। जहरी की अगर रिकॉर्ड्स की मैं बात करता हूँ इक्यावन परसेंट सिलेक्शन है, बट आपको कभी कभार अगर ACT फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करते हुए दिखता है तो जहरी को ट्राई कीजिएगा। अगर ACT सेकंड इनिंग में बॉलिंग कराते हुए या फिर बैटिंग कराते हुए दिखेगा, बॉलिंग तो कराएगा ही, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करेगा, तो अगर बॉलिंग कराते हुए ACT दिखता है आपको सेकंड इनिंग में तो थोड़ा सा रिस्क वर्जन हो जाता है एस जहरी के साथ, तो बिल्कुल थोड़ा सा समझ के चलिएगा। एस जहरी को फर्स्ट इनिंग में ट्राई कीजिएगा, अगर बॉलिंग कराते हैं तो, नहीं कराते हैं अगर तो सेकंड इनिंग में आप बिल्कुल ड्रॉप करते हुए चल सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा रिस्क वर्जन हो जाता है। जहरी आपको सिर्फ बैटिंग से ही पॉइंट देंगे सेकंड इनिंग में, बॉलिंग से कम पॉइंट देंगे। मोगन की अगर बात करूँ तो मोगन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जफरी तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट आपको लतीफ़ दिख जाते हैं। मेरे ख्याल से और कोई बेस्ट प्लेयर नहीं है, अगर होता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम पे जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। फाइनल टीम आपको वहीं देखने को मिलेगी। अगर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करता हूं तो उमर हातमी को यहाँ पर वाइस कैप्टन दे सकते हो, सेफेस्ट ऑप्शन है। कैप्टन के हाट के हयात डुरामी आपको दिख जाते हैं, जो कि लास्ट सीजन से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं। तो मेरे ख्याल से हातमी और डुरामी के यहाँ पर रिकॉर्ड्स देखते ही बहुत ही अच्छा है और मेरे ख्याल से उस बेसिस पे मैंने जिसके बेसिस पे ट्राई किया है मेरे ख्याल से वो फैक्टर यहाँ पर लागू होगा और ईजिली तरीके से यहाँ पर आपकी विनिंग होने वाली है, चाहे आप स्मॉल लीग में खेलो चाहे आप ग्रैंड लीग में खेलो। खेलना आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन से एप्लीकेशन पे खेलते हो, बट लेस कंपटीशन जिसमें होता है उसमें विनिंग के चांसेस हाई होते हैं। मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपने रेफर कोड डाल के अभी तक FANTASY POWER11 को डाउनलोड नहीं किया है तो तुरंत क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। रेफर कोड में आपको SANDEEP111 डालना है, सिर्फ आपको इतना लिख देना है, जल्दी से लिख के तुरंत से डाउनलोड कर लीजिएगा, जिससे क्या है आपकी अर्निंग डबल और ट्रिपल हो जाए और ईजिली तरीके से आप अर्न कर सके हो। तो ये थी मेरी फाइनल टीम, और कुछ भी अपडेट होगा टेलीग्राम पे दे दूंगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।